दोस्तों अगर आप सिलाई का काम करते हैं तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट होने वाली है। आज मैं आपके लिए ऐसी टिप्स एंड ट्रिक लाया हूँ जो आपके बहुत ही काम आएंगी, ठीक है। तो ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो के एंड में ऐसी ट्रिक है कि आप जब नेक कटिंग करेंगे तो आपका काफ़ी बुकरम बचेगा। दोस्तों हम यहाँ पर आपको बताने वाले हैं बहुत अच्छी सी ट्रिक। दोस्तों यहाँ पर ये लेना है आपको सेफ्टी पिन, और ये पिन यहाँ पर बड़ी है, आपको थोड़ी छोटी पिन लेना है, ठीक है, इससे आधी। मेरे पास यही थी तो मैं इसी से आपको बता रहा हूँ। इसको आपको इस इसमें डालना है इस तरीके से, और डालने के बाद आप इसको यहाँ से बंद कर लेंगे। तो ये नाप लेने का बहुत अच्छा तरीका है। जब खुद का खुद से नाप लेते हैं ना तो वो इस तरीके से लिया जाता है। जैसे कि हमने यहाँ पर क्या करा, ये इंची टेप लेंगे और इसको इस तरीके से डाल देंगे। आप कभी भी खुद का खुद से नाप लेते हैं ना तो बहुत अच्छी ट्रिक है। आप अपने राउंड अपनी चॉइस के अनुसार रखें। जैसे मैं ये हाथ में यहाँ पर फुल स्लिप्स मान लो आपको नापना है तो यहाँ पर जब हम अपना हाथ को नापेंगे ना, इस तरीके से नापेंगे अगर, तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो है साढ़े आठ इंच है। साढ़े आठ में जो हमारा पिन का गैप है तो वो दो सूत हम और बढ़ा लेंगे, यानी कि हम पौने नौ इंच रखेंगे इस तरीके से, ठीक है। इसी प्रकार आप अपने जिस्म का कोई भी नाप ले सकते हैं। आप अपना कोई भी जिस्म का नाप ले सकते हैं हर जगह। जैसे आपको अपने हाफ सूट का नाप लेना है या शर्ट का नाप लेना है, किसी का भी नाप ले सकते हैं, लेडीज़ या जेंट्स, तो इस तरीके से नाप सकते हैं। और आपको हमेशा इस तरीके से नापना होगा, ये देखिए, ठीक है। तो यहाँ पर है ये साढ़े बारह इंच, तो हम दो सूत बढ़ा लेंगे हर जगह। जितना आपकी पिन का गैप हो उतना बढ़ा सकते हैं। और इसी तरीके से हम यहाँ पर अपना आर्मोल भी नाप सकते हैं, ठीक है। ये लेडीज़ के लिए बहुत अच्छी ट्रिक है। इस तरीके से नापेंगे, ठीक है। नीचे हाथ डालने के बाद यहाँ देखेंगे, यहाँ हमारा बैठा अट्ठारह इंच, और जब हम इस तरीके से करेंगे तो हमारा यहाँ पर बैठा है साढ़े अट्ठारह इंच, ठीक है। तो इसी तरीके से आप अपना आर्मोल भी नाप सकते हैं। आर्मोल के संग संग तो आप इसी तरीके से अपने थाई भी नाप सकते हैं, कमर भी नाप सकते हैं, कोई भी चीज़ आप नाप सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर आया है पौने बाईस इंच, मगर इसमें हम दो सूत का गैप देंगे तो यहाँ पर हमारी थाई आएगी बाईस इंच। अगर थोड़ा लूज नापना चाहते हैं तो इस तरीके से उठा के और हाथ से पकड़ के अपना नाप ले सकते हैं। जैसे हमारी जो पैंट के लिए अगर नापेंगे तो यहाँ पर ये आएगा तेईस इंच, ठीक है। तो इसी तरीके से आप नाप सकते हैं। आप अकेले खुद का खुद से ही नाप ले सकते हैं इस ट्रिक के ज़रिए। तो दोस्तों यहाँ पर ट्रिक नंबर टू, यहाँ पर कभी भी ये रील होते हैं, आप खाली होते हैं, फेंक देते हैं, फेंकने से पहले वीडियो ज़रूर देखें। इस तरीके से यहाँ पर कर लेंगे हम इसके पीस, ठीक है, और कभी भी इसको फेंके ना। तो इस तरीके से हम इसको दो कर लेंगे। दो करने के बाद में यहाँ पर हम कटर के ज़रिए, यानी कि छोटी कैंची भी इसे बोल सकते हैं, इस तरीके से कर लेंगे दो पीस, ठीक है। और दूसरे वाले के पीस कर लेंगे। जितने आपको रील चाहिए उतने आप खाली रील कर लें। अब दोस्तों यहाँ पर ये है, ठीक है। अब जैसे आप देख सकते होंगे, जैसे धागा हमारा निकल रहा है और हम इस तरीके से धागा निकलता है और ये आपस में उलझ जाते हैं, जिससे हमें यहाँ पर इनका धागा उधेड़ के फेंकना पड़ता है। तो आप क्या करेंगे, इस तरीके से इनको लेंगे रील को और इस तरीके से इनको फैला लेंगे। फैलाने के बाद में इनको इस तरीके से इस पर लगा देंगे। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर ये बिल्कुल फिट आ गया और कोई भी हमारा धागा वगैरह इसका नहीं निकलेगा, ये देख सकते हैं, ठीक है, ये बिल्कुल फिट हो गया। मगर इसके बाद अगर आपका रील है मोटा इस तरीके से, ठीक है, अब ये छोटा रील है तो छोटे रील पे तो आराम से आ जाएगा, मीडियम रील पे भी आराम से आ जाएगा इस तरीके से, और कोई भी इसका धागा वगैरह नहीं निकलेगा। दोनों रील पे आ गया, ये ज़्यादा पतला है और ये उससे मोटा है और ये सबसे मोटा है। अगर इस पे हम लगाएंगे, यही आपको लगा के बताता हूँ इस तरीके से, तो ये यहाँ पर निकल जाएगा इस तरीके से, तो निकल गया और इसी रील पे यहाँ पर ये नहीं निकलेगा। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा वो भी मैं आपको बताता हूँ। आपको लेना है यहाँ पर ब्लेड और इस तरीके से यहाँ पर इसको काट देना है, ठीक है। ये देख सकते हैं, यानी दोनों तरफ हम दो तरफ काट लेंगे तो यहाँ पर दोनों तरफ सुराख हो चुका है। अब इसमें आप क्या करेंगे, जैसे हमारा धागा वगैरह है, आप अपने मोटे रीलों में इस तरीके तरीके से लें और यहाँ पर इस तरीके से लगा दें। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा धागा बिल्कुल फिट हो गया है और इसमें कोई भी हमारा धागा वगैरह नहीं निकलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर बताता हूँ मैं आपको टिप नंबर थ्री, यानी कि आप मार्केट से रील लेके आते हैं और इसका कवर उतारते हैं रील का और इसे फेंक देते हैं। तो आप क्या करें, एक छोटा सा डिब्बा बना लें और इस डिब्बे में इसको इकट्ठे करते रहें, ठीक है। जो रील हमारे थोड़ा बहुत काम होता है, जैसे हम नया रील लाते हैं और थोड़ा बहुत काम कर लेते हैं, उसके बाद में रील वो पूरा ही बच जाता है और उसके धागे उलझते रहते हैं। जैसे मैं आपको बताऊं, ये मैंने थोड़ा सा काम किया और यहाँ पर देखो ये मेरा रील यहाँ पर बच रहा है, ठीक है। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, आप ऐसे देखो रील को इस तरीके से लपेट लेंगे और लपेटने के बाद में आपको इस तरीके का यार खोल लेना है और इसको वापस चढ़ा देना है। अब देखो थोड़ा लूज तो है ये, मगर इसके धागे नहीं निकलेंगे, आप इस तरीके से रख सकते हैं। और उसके बाद में जो भी मैंने यहाँ पर रील वगैरह यहाँ पर डाले थे, इकट्ठे करे थे, और इसको आप इसमें रख दें, ठीक है। इसी तरीके का आप दूसरा यहाँ पर खोल ले सकते हैं और जैसे हमारा ये रील है इस पे से हम उतारेंगे, अपना काम करेंगे तो तुरंत हम अपना दूसरा रील देखेंगे। जैसे ये हमारा खाली है तो इस पर हम इसको हल्के से चढ़ा देंगे, ठीक है। अगर इस तरीके से रखते हैं तो आपके रील भी बरकरार रहेंगे और ये भी उलझेंगे नहीं, ठीक है। तो दोस्तों इसी तरीके से आप अपने इस पर एक कवर चढ़ा सकते हैं। तो कवर को बिल्कुल ना फेंकें, एक डिब्बे में या एक बॉक्स में कहीं पर इकट्ठा कर लें और इस तरीके से दूसरे रीलों पर चढ़ा दें। तो दोस्तों यहाँ पर थी हमारी टिप नंबर थ्री। अब दोस्तों हम यहाँ पर अपना नेक कटिंग करते हैं। नेक कटिंग करने के बाद में यहाँ पर ऐसी स्क्रैप बेकार चली जाती है और लोग फेंक देते हैं, तो इसको आपको बिल्कुल नहीं फेंकना है। इस तरीके से दूसरा पीस होगा उसको हम करेंगे इस तरीके से तिरछा, ठीक है, क्योंकि तिरछा तो होता ही है। फिर अपने इस वाले पीस को भी यहाँ पर तिरछा कर लेंगे इस तरीके से। और तिरछा करने के बाद में जो हमारी इसकी पीस जो बंद होता है, ये वाली साइड जो बंद होती है, इसके बीच में से हम कट मार देंगे। अब कट मारने के बाद दोस्तों ऐसी ट्रिक आपको बता रहा हूँ कि आपका बुकरम ज़रा सारा ही खर्च होगा और आप अपने नेक को इसी तरीके से बना सकते हैं जोड़ जोड़ के। तो हमने जो तिरछा जो कटिंग किया था इसको इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पर जोड़ लेंगे, ठीक है।
अब हमने यहाँ पर एक पीस जोड़ लिया है। इसी तरीके से हम यहाँ पर इसका दूसरा पीस जोड़ लेंगे। इसको बिल्कुल सीधा रखेंगे। अब फ्रेंड हमने यहाँ पर इनके दोनों पीस जोड़ लिए हैं। दोनों पीस जोड़ने के बाद में अब इस तरीके से करेंगे इसको फोल्ड, ठीक है। और फोल्ड करने के बाद में यहाँ पर जो भी आड़ा टेढ़ा है इसको कर लेंगे हम बिल्कुल सीधा। अब सीधा करने के बाद इस तरीके से यहाँ पर हम ऊपर से भी जो इसकी चोंच बनी है वो सीधा कर लेंगे और यहाँ से हम अपना कोई भी नेक आराम से अब निकाल सकते हैं। ये देखिए अब दोस्तों आपने यहाँ पर देखा होगा कि हमारा जो हमने जोड़ लगाया था वो पूरा हिस्सा हमारे नेक में आ गया और नीचे यहाँ पर केवल एक इंच हमारा बुकरम खर्च हुआ है। फिर हमारा इसी तरीके से पूरा नेक को हमारी ये वाली पट्टी निकलेगी, ठीक है। मैं आपको निकाल के बताता हूँ। जैसे इस तरीके से मैं अपना नेक कटिंग कर रहा हूँ, ठीक है। ये देखिए मैंने यहाँ पर नेक कटिंग किया। नेक कटिंग करने के बाद में अब इसको हम पौन इंच का मार्जिन लेते हुए हमने अपने नेक को कर दिया बिल्कुल फिट। ये देखिए ये हमारा नेक यहाँ पर निकल चुका है। मैं आपको यहाँ दिखाता हूँ, ठीक है। ये हमारा पूरा नेक निकल चुका है। अब हमें यहाँ पर देखो थोड़ा सा बुकरम बचा है हमारा, ये इतना ज़रा सारा, तो इसमें भी हम पूरा एक नेक निकाल सकते हैं। तो यहाँ करेंगे इसको तिरछा और तिरछा करने के बाद में यहाँ से हम कर लेंगे इसको कट। अब कट करने के बाद दोस्तों ये वो ज़रा सारा है, आधा इंच बुकरम मानेंगे इस बुकरम को और यहाँ से हम इस तरीके से जोड़ लेंगे। तो इस तरीके से यहाँ पर हम इसको सिलाई लगा लेंगे, ठीक है। यहाँ पर रखेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए हमने इसको जोड़ लिया है और यहाँ पर मार्जिन है हमारा काफ़ी कम। अब इसमें हम नेक निकाल सकते हैं। किस तरीके से निकालेंगे ये देखिए, यहाँ से हम पूरा नेक निकाल सकते हैं आराम से, यानी कि आप एक इंच बुकरम खर्च में अपने आराम से पूरा नेक निकाल लेंगे। तो ये ट्रिक बहुत आपके काम की है, आपकी यहाँ पर काफ़ी बचत होगी बुकरम की भी और आपका यहाँ पर टाइम भी बचेगा, ठीक है। कोई टाइम का ज़्यादा खर्चा नहीं है। तो इस तरीके से हमने देखो यहाँ पर ये नेक भी निकाल लिया, फर्स्ट क्लास नेक है। यहाँ पर आप जॉइंट लगा सकते हैं, नहीं लगाना चाहें तो यहाँ पर आप अपने कपड़े का मार्जिन भी ले सकते हैं कि ज़रा सा ही हमने बुकरम में दो नेक निकाल लिए हैं, ठीक है, जबकि इसमें कम से कम 10 से 11 इंच की बुकरम की खर्चा आता। तो दोस्तों मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.